फिनिशिंग देख सकते हैं, फिनिशिंग इसकी बहुत ज़बरदस्त है।
Hello friends, welcome back to our channel modular woodworking and fabrication. Friends, जैसा कि आप ये देख रहे हैं, मेरे सामने दरवाज़ा रखा हुआ है और ये टीक वुड का दरवाज़ा है, सागौन की लकड़ी का दरवाज़ा है। और ये जो दरवाज़ा है ये नॉर्थ इंडियन टीक वुड का है, यानी कि उत्तराखंड के जंगल की टी जो टीक वुड होती है उसका ये दरवाज़ा बना हुआ है फ्रेंड्स। और इन ये एक नहीं कई सारे दरवाजे हैं, ये चार दरवाजे हैं और विंडो के पल्ले हैं बहुत सारे। तो इनमें हम पॉलिश करेंगे और Wood polish हम इसमें करेंगे। इसका प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ Wood polish करने का। और जो इसका जो top coat होगा वो हम लोग या तो asianpaints का मेलामाइन इसमें लगाएंगे top coat, या फिर Indigo का इंटीरियर पीयू इसमें यूज़ करेंगे फ्रेंड्स। ये विंडो के पल्ले रखे हुए हैं अंदर, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। ये लगभग चालीस से पैंतालीस विंडो के पल्ले हैं और चार दरवाजे हैं। दो वायर नेटिंग डोर्स हैं, जाली के दरवाजे दो, और दो teak wood doors हैं जिसमें कि टीक प्लाई बीच में लगी हुई है फ्रेंड्स। तो इन सभी में हम आज पॉलिश करने वाले हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ पॉलिश का प्रोसेस। सबसे पहले फ्रेंड्स हम इसमें इसकी घिसाई करेंगे मोटे रेगमाल के साथ, यानी कि पटे वाले रेगमाल से इसकी घिसाई करेंगे। जैसे कि इसमें सैंडिंग ग्राइंडर से इसकी की गई है और सैंडिंग के जो निशान आ जाते हैं राउंड राउंड इसमें, उनको मिटाने के लिए और लकड़ी को और भी ज़्यादा फिनिशिंग देने के लिए हम इसमें यूज़ कर रहे हैं हंड्रेड नंबर का, यानी कि सौ नंबर का रेगमाल। और ये जैसे कि आप देख रहे हैं सैंडिंग जो मशीन होती है अपनी ग्राइंडर, उसके निशान इसमें आ जाते हैं, क्योंकि साठ नंबर का जो वेलक्रो डिस्क है वो कारपेंटर चलाते हैं, तो साठ नंबर की डिस्क बहुत सारे निशान इसमें छोड़ जाती है। तो उनको मिटाने के लिए हम लोग इसमें सौ नंबर का रेगमाल यूज़ कर रहे हैं पटे वाला। तो इसकी हम रगड़ाई करेंगे फ्रेंड्स। ये मैंने एक की घिसाई कर दी है और इसकी फिनिशिंग काफ़ी अच्छी हो गई है। तो ये सबसे पहला काम हम ये अपने दरवाज़ों में करेंगे फ्रेंड्स, और अच्छे से दबा के रेगमाल इसमें लगा लेंगे। रेगमाल सभी दरवाजे और खिड़कियों में लगाने के बाद जो है नेक्स्ट जो प्रोसेस है फ्रेंड्स इसका, वो मैं आपको बता देता हूँ। ये प्रोसेस ऑप्शनल है, आप करना चाहें तो कर सकते हैं और नहीं करना चाहें तो ना भी करें तो ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन फ़र्क पड़ता है थोड़ा बहुत। जैसे कि ये आप देख रहे हैं मैं जो कर रहा हूँ ना, मैं इसमें अस्तर लगा रहा हूँ, कच्चा अस्तर मिट्टी का, यानी कि जो हमारे सेना होते हैं, मिट्टी वगैरह आती है हमारी पाउडर, उसको घोल के, और इसमें फेविकोल यूज़ नहीं करते, इसको कच्चा ही लगाना पड़ता है। तो इसको जैसे कि मैं अभी कपड़े के साथ इसको लगा रहा हूँ, सभी दरवाज़ों पर लगा दूँगा। और इससे फ़ायदा ये होगा कि इससे जो है ना काफ़ी कलर में भी बहुत फ़र्क आ जाता है लकड़ी के, जहाँ कहीं वाइटनेस होती है। और जो हम सीलर की इसमें भराई करते हैं, सैंडिंग सीलर की, उसमें भी काफ़ी हद तक इसमें मदद हो जाती है अस्तर लगाने से फ्रेंड्स। तो जैसे कि मैं, आप देखते रहिएगा, ये अस्तर लगा रहा हूँ और इसको किस तरह से लगाना है मैं आपको बता देता हूँ। पहले तो हम कपड़े से अस्तर लगा लेंगे, कपड़ा पूरा भिगो के इसको लकड़ी पे लगाना है और हाथों हाथ उसके गीला ही गीला सूखा कपड़ा लेना है और गीले अस्तर के ऊपर घुमा देना है, साफ़ कर देना है पूरा अस्तर, मतलब लकड़ी पे ज़्यादा मोटा अस्तर चिपका ना रहे फ्रेंड्स, इस बात का आप खास ख्याल रखें। वो इसलिए क्योंकि अस्तर हमारा जो मोटिव है वो अस्तर को ऊपर चढ़ाना नहीं, लकड़ी को पोतना मोटिव नहीं है, लकड़ी की जो है फिनिशिंग के लिए अस्तर लगाया जाता है फ्रेंड्स। तो ये आप अच्छी तरह याद रखें। अस्तर लगाने के कई फ़ायदे होते हैं, जैसे कि एक तो सेलर की भराई में बहुत हमें हेल्प हो जाती है और दूसरा कलर में इसके काफ़ी हद तक सुधार आ जाता है लकड़ी के। तो ये अस्तर लगाने का मोटिव होता है फ्रेंड्स। और सभी खिड़की दरवाज़ों में हम अच्छे से अस्तर को अप्लाई कर देंगे फ्रेंड्स। तो अस्तर को बनाते समय एक चीज़ का और आप ध्यान रखें कि अस्तर जो भी बनाएं वो जिस लकड़ी में भी आप पॉलिश कर रहे हैं उसके कलर का ही बनाने की कोशिश करें, क्योंकि ये तभी आपको कलर के में इसके हेल्प मिलेगी फ्रेंड्स। वैसे ये लकड़ी के ऊपर टिका नहीं रहता ज़्यादा, बस खाली लकड़ी की जो नस वगैरह होती हैं उनमें भरा जाता है और ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। अगर थोड़ा बहुत डिफरेंट भी हो जाएगा कलर तो ज़्यादा उससे दिक्कत वाली कोई बात नहीं है फ्रेंड्स। ऐसे ही सभी दरवाजे खिड़कियों में बारी बारी से हम अस्तर अप्लाई कर देंगे फ्रेंड्स, और हाथों हाथ उसको पोंछना भी है सूखे कपड़े से। अस्तर को अप्लाई करने के बाद, अस्तर को लगाने के बाद हमारा जो नेक्स्ट प्रोसेस है वो है इसकी घिसाई फिर से फ्रेंड्स। देखिए अभी इसमें हमने सीलर वगैरह थिनर का कोई भी काम नहीं किया है, अभी सिर्फ जो भी काम चल रहा है वो पानी से ही चल रहा है फ्रेंड्स। जैसे कि आप ये देख रहे हैं, मैंने अस्तर लगाने के बाद घिसाई इसकी शुरू कर दी है। तो मैं आपको बताता हूँ कि जो अस्तर इस पर लकड़ी पर रह जाता है और लकड़ी के ऊपर जमा होता है, उसको साफ़ करने के लिए फ्रेंड्स इसमें हम रेगमाल लगाएंगे। और रेगमाल लगाएंगे हम इसमें डेढ़ सौ नंबर या दो सौ बीस नंबर का इसमें रेगमाल लगाएंगे फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख रहे हैं। और रेगमाल को अच्छे से दबा के लगाना है ताकि लकड़ी के ऊपर अस्तर टिका ना रहे, लकड़ी की नसों में ही बस अस्तर जो है वो भरा रह जाए फ्रेंड्स। तो आप इसी तरह से सभी खिड़की और दरवाज़ों पे बारी बारी से इसकी रेगमाल से घिसाई कर लें फ्रेंड्स। और सारा जो भी अस्तर हो आसानी से निकल जाता है, ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं होती क्योंकि इसमें कोई भी फेविकोल वगैरह इस्तेमाल नहीं करते तो बहुत आसानी से निकल जाता है। बस खाली जो लकड़ी की रग होती है उसी में भरा रुका हुआ रह जाता है और बाकी जो अस्तर होता है लकड़ी के ऊपर जमा जो होता है वो सारा कुछ प्लेन हो जाता है, साफ़ हो जाता है फ्रेंड्स रेगमाल से। तो आप इसको इसी तरह से
फ्रेंड्स ये हम इसकी अस्तर मारने के बाद 150 नंबर के रेगमाल से इसकी घिसाई कर चुके हैं, कटाई जो भी अस्तर था हमने इस पर रेगमाल लगा दिया है। जैसा कि मैंने आपको बताया था ये पूरा जो है क्लीन हो चुका है, आप देख सकते हैं ये अस्तर पूरा निकाल दिया है हमने, सारा कुछ साफ़ हो गया है ये।
और ये विंडो के पल्ले हैं, सभी पे मैंने रेगमाल लगा दिया है बारी बारी से। घिसाई हो चुके हैं, सैंडिंग मैं इनकी कर चुका हूँ। अगला जो प्रोसेस है फ्रेंड्स, इसकी कपड़े से अच्छे से सफाई करनी है हमने। जो भी इसका डस्ट वगैरह है अस्तर का, वो सारा साफ़ कर लेना। उसके बाद हम लगाएंगे इसमें एक कोट स्पिरिट पॉलिश। ये लाखदाना मैंने स्पिरिट में घोल के रखा था कल, और ये अच्छे से गल गया होगा। तो अभी हम इसको अप्लाई करेंगे फ्रेंड्स। इसको छान के अप्लाई करना है स्पिरिट पॉलिश को, क्योंकि मैं ट्राइपॉड भी नहीं लेके आया हूँ तो मैं आपको दिखा नहीं सकता। तो मैं इस पर एक कोट लगाने के बाद फिर आपको दिखाऊंगा कि ये कैसा दिखता है।
तो फ्रेंड्स देखिए, मैं इसमें स्पिरिट पॉलिश के कोट लगा चुका हूँ और मैंने इसमें दो कोट लगाए हैं हैंड टू हैंड, मतलब धूप काफ़ी अच्छी है और हाथों हाथ ये सूख जाता है, कुछ ज़्यादा समय नहीं लेता स्पिरिट पॉलिश सूखने में। तो एक कोट लगाया मैंने, उसके बाद तुरंत ही दूसरा कोट भी इस पर अप्लाई कर दिया है फ्रेंड्स हाथों हाथ। तो इसकी जो आप फिनिशिंग है वो देख सकते हैं कि इसका कलर लकड़ी का कैसा हो गया फ्रेंड्स। और ये भी दरवाज़ा है, देखिए इसमें भी अभी लगा चुका हूँ मैं स्पिरिट पॉलिश का कोट, और विंडो में भी मैं स्पिरिट पॉलिश का कोट लगा चुका हूँ फ्रेंड्स। सभी में मैंने लगा दिया है दो दो कोट इसमें हैंड टू हैंड इसमें अप्लाई कर दिए हैं। और धूप अगर अच्छी हो तो आप कर सकते हैं, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। दिन तो सर्दियों के हैं, लेकिन मैंने दोपहर का समय है तो मैं इसमें हाथों हाथ दो कोट अप्लाई कर चुका हूँ फ्रेंड्स। अगला प्रोसेस है हमारा, इसमें हम फिलिंग करेंगे सभी खिड़की दरवाज़ों में, और फिलिंग हम हाथ से बनाएंगे, यानी कि चौक पाउडर और ब्राउन सेना और येलो सेना और रेड सेना, उससे हम इसकी फिलिंग बनाएंगे और सभी दरवाज़ों में हम बारी बारी से फिलिंग करेंगे जो भी हमारी रिपेयर होती है। आप किसी कंपनी का बना हुआ भी फिलिंग ले सकते हैं, यानी कि बहुत सारी कंपनियों के आते हैं, asianpaints वगैरह का या आयका सिरका, बहुत सारी कंपनियों के फिलिंग बनी हुई आती है फ्रेंड्स। तो मैंने फिलिंग को बनाने के बाद दरवाज़ों में फिलिंग कर दी है फ्रेंड्स, सभी दरवाज़ों में हमने फिलिंग कर दी है, जैसे कि आप ये देख रहे हैं ये फिलिंग हो चुकी है दरवाज़ों में और ये सूख भी चुकी है और ये अच्छे से सूख गई है फ्रेंड्स। और सभी खिड़की दरवाज़ों में मैंने ये फिलिंग कर दी थी और अभी हम इसकी फिर से सैंडिंग करेंगे। हम सैंडिंग करेंगे 220 नंबर के सैंडिंग पेपर से, रेगमाल से। और सभी दरवाजे ये जैसे कि आप देख रहे हैं, ये मैंने इसकी घिसाई कर दी है, ये कर चुका हूँ मैं इनकी सभी की। तो हल्की हल्की जो फिलिंग रह जाएगी वो सेलर से ख़त्म हो जाएगी स्पिरिट पॉलिश से अभी, क्योंकि स्पिरिट पॉलिश हमने इसमें और लगाना है। और सभी की आप बारी बारी से इसी तरह से घिसाई कर सकते हैं फ्रेंड्स।
करने के बाद घिसाई हमने इनकी सबकी कर ली है और उसके बाद हमने इस पर सेलर का एक कोट अप्लाई कर दिया है, जो सैंडिंग सेलर होता है अपना कच्चा सेलर। और कच्चे सेलर में थोड़ा सा मैंने जो स्पिरिट पॉलिश होता है अपना लाखदाना पॉलिश, उसको थोड़ा सा मिक्स करके रखा हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये है, इसका कलर देख रहे होंगे आप, रेड रेड हल्का सा दिख रहा है, तो ये लाखदाने का कलर है।
बाकी और इसमें कुछ भी मिक्स नहीं किया गया है। वो इसलिए मैंने मिक्स किया क्योंकि इसमें फिलिंग की थी, तो फिलिंग को कलर देने के लिए मैंने कहा थोड़ा सा लाख दाने का कलर पकड़ लेगी फिलिंग तो लकड़ी से मैच हो जाएगा, बाकी और कोई इसका रीज़न नहीं है। बाकी आप देख सकते हैं अभी एक कोट इसमें सिलर का लगाया है, फिनिशिंग इसमें काफ़ी अच्छी आ रही है। और जैसे जैसे इसमें कोट लगेंगे अभी अभी दरअसल ये मिस्त्री ने फिटिंग भी नहीं किए हैं, मिस्त्री इनको साइड पर फिटिंग करेगा पहले, एज में कोई भी काम नहीं किया गया, इसकी जो टक्कर है फिटिंग जब ये हो जाएंगे उसके बाद फिर इनमें साइड पर ही काम होगा। तो यहाँ तक का प्रोसेस ये है और इससे आगे का प्रोसेस भी मैं आपको बताता हूँ video में। सीलर इसमें सैंडिंग सीलर ही यूज़ कर रहे हैं हम लोग। तो ये जाली के दरवाज़ों में भी मैंने एक एक कोट सीलर का लगा दिया फ्रेंड्स। हल्की हल्की सी शाइनिंग आपको दिख रही होगी इसमें। तो बाकी अभी ये दरवाजे में अभी कोट नहीं लगाया है और ये विंडो में भी अभी मैं लगा रहा हूँ कोट। फ्रेंड्स ये हम लोग साइड पर लेकर आ गए हैं दरवाजे और मिस्त्रियों ने जो है इनको फिटिंग कर दिया है। इनकी जो सेटिंग वगैरह थी आप देख रहे हैं, इसमें हिंज लगे हैं, ये ये हिंज लगे हुए हैं, कब्जे जो होते हैं अपने। तो इसकी सेटिंग हो चुकी है और जो इसकी एज थी, एज फिर से इस पर अंधा वंदा लग गया था, फिनिशिंग हो गई थी, तो इसमें हमने फिर से फिलिंग कर दी है। जो पुट्टी होती है अपनी, वो हमने वुड फिलर इसमें भर दिया है। फिर से आप देख देख रहे होंगे फिलिंग की है मैंने दोबारा से इसमें। तो अब फिलिंग सूख चुकी है, अभी हम इसमें सैंडिंग कर रहे हैं। हमने इसमें फिलिंग कर दी है, आपको दिख रहा होगा। अब ये जो फिलिंग बैठेगी या रहेगी, जो भी बचेगी थोड़ी सी, वो सैंडिंग करने के बाद इसमें सैंडिंग सीलर लगाएंगे हम। सीलर लगाने के बाद में फिर से इसमें एक बार फिलिंग चेक करेंगे दोबारा से, जो भी फिलिंग रह जाएगी, जो बैठ जाएगी नीचे या जो भी इसमें दरार टाइप की आएगी फिलिंग में, वो दोबारा से भर के और फिर इसका बेस तैयार हो जाएगा फ्रेंड्स। उसके बाद फिर इसमें क्लियर कोट अप्लाई करेंगे। दोबारा से फिलिंग करने के बाद हमने इसकी रेगमाल से कटाई करने के बाद इसमें हमने सीलर के फिर से दो से तीन कोट अप्लाई कर दिए हैं और जिसकी फिनिशिंग आप देख सकते हैं। इसका जो बेस है वो तैयार है बिल्कुल और इसमें अभी कोई काम करने की ज़रूरत नहीं है। हमने इसकी जो लकड़ी की मैचिंग वगैरह थी वो भी कर दी है। सारा कुछ काम इसमें कंप्लीट हो चुका है फ्रेंड्स। ये आपको दिख रहा होगा पूरा दरवाज़ा। मैं आपको एक दरवाजे का कंप्लीट बेस दिखा रहा हूँ। अभी बहुत सारे दरवाजे हैं, उनका बेस बनाना है। उसके बाद हम इसमें अप्लाई करेंगे क्लियर कोट, और क्लियर कोट हम इसमें अप्लाई करेंगे या तो हम asianpaints का मेलामाइन अप्लाई करेंगे या फिर Indigo का स्लिक पीयू अप्लाई करेंगे, जो Indigo का वुड फिनिश आता है स्लिक, उसको अप्लाई करेंगे। फिनिशिंग बाकी आप इसकी फ्रेंड्स दे सकते हैं, इसमें हल्की से हल्की शाइनिंग भी आने लगी है और इसका बेस जो है वो पूरा रेडी हो चुका है फ्रेंड्स। तो चलिए जब क्लियर कोट डालने के बाद <clears throat> मैं आपको दिखाता हूँ कि क्लियर कोट में इसको कैसा दिखता है ये। फ्रेंड्स जैसा कि मैंने आपको दिखाया था, हमारा बेस जो है वो रेडी हो चुका है <clears throat> और सभी का बेस मैंने रेडी कर दिया है। जितने भी ये खिड़की दरवाजे हैं यहाँ पर रखे हुए हैं सारे, ये दरवाजे मैंने ढके हुए हैं चादर से ये। तो ये आप देख सकते हैं। तो अभी हम इसमें फाइनल कोट top coat जो है वो अप्लाई करेंगे और top coat हमारा फाइनली Indigo का स्लीक के नाम से जो आता है, ये देखिए मैंने इसका डब्बा खोल रखा है। ये ये है interior top coat single pack clear PU और इसके साथ कोई हार्डनर वगैरह नहीं आता है फ्रेंड्स, इसमें हार्डनर इनबिल्ट होता है। तो हम इसको अप्लाई करेंगे इस पर और ये तीन और पाँच लीटर की पैकिंग में है और ये एक लीटर की पैकिंग में है। तो चलिए मैं इसको बनाता हूँ और बनाने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ। इसको पतला करने के लिए थिनर मिक्स करेंगे, पहले मैं इसको मिक्स कर लेता हूँ, उसके बाद में फिर मैं आपको दिखाऊँगा। तो ये हमने इसमें मार दिया है क्लियर कोट फ्रेंड्स, और आप इसकी फिनिशिंग देख सकते हैं, फिनिशिंग इसकी बहुत ज़बरदस्त है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये Indigo का पीयू है और interior के लिए है और पूरा प्रोसेस मैंने आपको इस video में दिखाया। जैसे कि ये आप दरवाजे देख रहे हैं मेरे सामने, फिनिशिंग बहुत ज़बरदस्त है फ्रेंड्स इसकी ना, फिनिशिंग एकदम ओके है, कोई ऐसी शिकायत वाली बात नहीं है इसमें। तो अभी इस समय सर्दियों का टाइम है थोड़ा सा, तो सुबह मैंने इसमें कोट डाला था तो सूखने में थोड़ा ज़्यादा समय ले लिया उसने। अभी ये धूप पूरी है हमारे पास और मैंने इसमें कोट डाला है, इसको देखते हैं कितने समय में सूखता है फ्रेंड्स। बाकी आप इसको कर सकते हैं, ये पूरा प्रोसेस मैंने आपको समझा दिया है इसमें। मैं एक बार और आपको दिखा देता हूँ। ये जो है ये इसका थिनर है स्लीक, और ये इसका क्लियर कोट है, singal pack clear PU, और ये है इसका थिनर स्लीक। एक लीटर की पैकिंग में भी आता है और ये पाँच लीटर में भी आता है, और सेम इसका भी वैसे ही है। और फ्रेंड्स हार्डनर इसके साथ में नहीं आता है, हार्डनर इसमें मिक्स करके दिया हुआ है कंपनी ने। तो आप देख सकते हैं फिनिशिंग बहुत अच्छी है इसकी। और फ्रेंड्स ये भी देख लीजिए आप, ये मैंने वायर नेटिंग डोर से हमारे जाली के दरवाजे हैं ये, ये विंडोज़ के पल्ले हैं और इधर भी रखे हुए हैं ये, यहाँ पर भी मैंने रखे हैं ये क्लियर करके।
रेडी करके रखे हैं ये सारे। फिनिशिंग बहुत अच्छी फिनिशिंग है इसकी, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और जैसे मैंने इस video में बताया आपको, वैसे ही आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत नहीं आने वाली। Indigo का है तो Indigo एक अच्छी कंपनी है पेंट मैन्युफैक्चरिंग की, और आप सभी जानते हैं कि बहुत अच्छे प्रोडक्ट Indigo के आते हैं। ये भी हैं इधर, तो सभी में हमने अच्छे से इसको कर दिया है फ्रेंड्स। तो ये video आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं, और अगर इसके बारे में कोई और जानकारी आपको चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको उसके बारे में जानकारी दे दूंगा फ्रेंड्स। Video को ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाली video को नोटिफिकेशन मिलती रहे फ्रेंड्स।
और जो लोग भी अपने घर में wood polish करवाना चाहते हैं या करवा रहे हैं, किसी भी पेंटर से करवा रहे हैं, तो फ्रेंड्स उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि जो पॉलिश का काम है वो एक बहुत मेहनत का काम है और ये बिल्कुल भी इजी नहीं होता है। तो इसको आप, ये कई प्रकार का पॉलिश मार्केट में अवेलेबल है और आप ले सकते हैं। मटेरियल में आप ऊपर नीचे कर सकते हैं फ्रेंड्स, लेकिन जो पेंटर की मेहनत होती है वो उसको पूरी मिलनी चाहिए। अगर आप पेंटर को अच्छा रेट देंगे तो वो काम आ, कम आ, हल्के मटेरियल में, सस्ते मटेरियल में भी आपको बहुत अच्छा काम करके दे सकता है, क्योंकि जो भी कारीगरी होती है पॉलिश में वो पेंटर की मेहनत के ऊपर डिपेंड करती है। पॉलिश की जो क्वालिटी है वो 40% मटेरियल के ऊपर डिपेंड करती है और 60% पेंटर की मेहनत के ऊपर डिपेंड करती है। ये मैं आपको क्लियर कर देना चाहूँगा। पेंटर को अगर आप पूरा उसका पैसा दे देते हैं, रेट रेट अगर अच्छा दे देते हैं तो वो आपको सस्ते मटेरियल में भी बहुत अच्छा काम करके दे सकता है, क्योंकि ये काम ही इस टाइप का है कि इसमें मेहनत बहुत ज़्यादा करनी पड़ती है फ्रेंड्स। तो आज के video में बस यहीं तक था और मिलते हैं अगले video में नई जानकारी नए काम के साथ। तब तक के लिए जय हिंद। Video अगर अच्छा लगे तो video को शेयर भी करें।